प्यारे बच्चों, मैंने आपको काम दिया था। मैंने ये कहा था कि ये जो बार ग्राफ है, बार डायग्राम, इसको आपको बनाना है। तो ये 1976, ईयर 1976 है और इसमें इधर देखिए ईयर 1996 है। तो इसमें क्या दिखा रहा है? Change in fuel use over 20 years, यानी इन 20 ईयर्स में जो डिफरेंट फ्यूल्स हम यूज़ करते हैं, उपले है, वुड है, एलपीजी है, केरोसिन है, कोल है, इलेक्ट्रिसिटी है, ये डिफरेंट फ्यूल्स हैं। तो हमको ये देखना है, कंपैरिजन करना है कि 1976 में किस फ्यूल का कितना यूज़ होता था और 1996 में किस फ्यूल को कितना यूज़ किया जाता था। तो हमको ये देखना है कि इसमें क्या डिफरेंस आया है, उसी पर ये क्वेश्चंस बेस्ड हैं। और मैंने कहा था कि आप लिख के रखिएगा और मैं इसका आंसर बताऊंगा, तो आप अपने आंसर से इसको टैली कर लीजिएगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, इन ईयर 1976 आउट ऑफ 100, ये सारा जो दिखा रहा है वो 100 में दिखा रहा है, ठीक है। और देखिए इसमें 100 में 84 है, 10 है, 5 है, 1 है, सबको जोड़ देंगे तो ये 100 हो जाएगा। यानी आप देख सकते हैं ये परसेंटेज के अंदर आ रहा है, 100 में है तो परसेंटेज हो गया, ठीक है। तो क्या क्वेश्चन है, in year 1976 out of 100 how many houses used uple and wood, which was the fuel used the least in 1976। इसमें दो क्वेश्चन है, तो क्या करेंगे, लिखेंगे क्या, उपले एंड वुड। अब देखिए उपले एंड वुड कितना है, 84, तो आप लिख देंगे उपले and wood 84। Which was the fuel used the least in 1976, सबसे कम किसको, किस फ्यूल को यूज किया जाता था। तो सबसे कम आप देख रहे हैं कि इलेक्ट्रिसिटी है, तो आप लिखेंगे इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। दूसरा question, in 1976 LPG and kerosene were used in, अब देखिए 76, 1976 में देखना है, LPG and kerosene were used in कितने हाउसेस में, तो आपको दिख रहा है 10, तो यहाँ पर हो जाएगा 10।
houses and in 1996 this increased to, अब आप 1996 पर आइए, तो किसको देखना है? एलपीजी एंड केरोसिन को। तो ये कितना हो यहाँ दिख रहा है? 18, तो यहाँ पर लिखेंगे 18। अब देखिए उसके बाद क्या कहता है, this means that in 20 years their used increased by, यानी इन 20 सालों में एलपीजी और केरोसिन का यूज कितना परसेंट बढ़ा है? पहले 10 था, फिर 18 हुआ, तो कितना बढ़ गया? 8। 18 माइनस 10 is equal to 8। तो क्या करेंगे? 8 अपॉन 10 इंटू 100, तो 10 टेन ज़ा हंड्रेड, ये 10 से ये 100 कट जाएगा, ठीक है, और फिर 8 से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा 10 को तो 80 हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना लिखेंगे? 80%, ठीक है। फिर से इसको बताता हूँ। In 1976 LPG and kerosene were used in 10 houses and in 1996 this increased to 18. This means that in 20 years they are used in <coughs> increased by 80%. <coughs> अब देखिए ये क्वेश्चन फिर से यहाँ पर देखिए, out of 100 how many houses were using electricity in 1996। क्या कह रहा है कि 1996 में कितने घरों में बिजली यूज की जाती थी। तो ये देखिए 1996 में बिजली कितना दिखा रहा है, 5। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? इसका आंसर 5 हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, which fuel was used the least in 1996। कौन सा फ्यूल 1996 में सबसे कम यूज किया जाता था? और उसके आगे क्वेश्चन देता है, what percentage of houses used it in the year 1976। तो आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि सबसे कम 1996 में कोल यूज होता था। तो यहाँ लिखेंगे, क्या लिखेंगे? Which fuel was used the least in 1976, तो लिखेंगे कोल। और इन द 1976, 1976 में कितना कोल यूज होता था? 5। तो आपने देखा, क्या देखा कि 1976 में उपले एंड वुड 84, 1996 में 75, यानी ये घट गया।
उसके बाद आपने देखा एलपीजी एंड केरोसिन यहाँ टेन था, यहाँ एटीन, यानी ये बढ़ गया। कोल यहाँ फाइव था, यहाँ टू हो गया, कोल घट गया। इलेक्ट्रिसिटी यहाँ वन था, यहाँ फाइव हो गया, ये बढ़ गया। तो ये चेंज आया है use of different fuels over twenty years. और ये ट्वेंटी ईयर्स किसके हैं? Nineteen seventy six to nineteen ninety six. I think I have given the answer and you will match your answer and write correctly in the notebook. Thank you.